हेलो स्टूडेंट्स, इस वीडियो में हम उन sentences को ट्रांसफॉर्म करना सीखेंगे जिसमें टू और टू ये दोनों वर्ड्स आते हैं, और जब ये दोनों वर्ड्स आते हैं तो इन दोनों के बीच में कोई एडजेक्टिव होता है या कोई एडवर्ब हो सकती है। तो इस वीडियो में हम ऐसे ही कुछ sentences को लेने वाले हैं और उन sentences को हम कैसे ट्रांसफॉर्म करेंगे, तो ये सब कुछ इस वीडियो में हम सीखने वाले हैं। तो चलिए शुरू करते हैं वीडियो। तो सबसे पहले तो हम इन sentences को थोड़ा सा एनालाइज कर लेते हैं जिसमें टू और टू आता है। तो देखिए, पहला सेंटेंस है she is too old to work. जब टू के बाद अकेला टू आता है, जैसे इस सेंटेंस में है, तो और इन दोनों के बीच में ये ओल्ड जो है ये एडजेक्टिव है। तो जब ऐसा कुछ स्ट्रक्चर आपको किसी सेंटेंस में देखने को मिलता है तो उस सेंटेंस का मीनिंग नेगेटिव होता है। जैसे she is too old to work, इस सेंटेंस का मतलब है कि वह इतना बूढ़ा है कि वो काम नहीं कर सकता है, ठीक है, नहीं कर सकता है, तो ये नेगेटिव मीनिंग कन्वे कर रहा है। लेकिन जब टू और टू के बाद में कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब मिले और उसके बाद में इस टू से पहले नोट भी दिया गया हो, अर्थात not to लिखा हुआ हो, तो ये जो सेंटेंस है ये पॉजिटिव मीनिंग कन्वे कर रहा है। जैसे the voice is too sweet not to attract the audience, इस सेंटेंस का मतलब है कि उसकी आवाज़ इतनी मीठी है कि वो ऑडियंस को अट्रैक्ट कर लेगी। ओके, तो यहाँ पे इस सेंटेंस का पॉजिटिव मीनिंग है। तो सबसे पहले तो आपको यही समझना है कि जब किसी सेंटेंस में टू और टू के बाद में कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब और उसके बाद टू दिया हो तो ये हमेशा नेगेटिव मीनिंग कन्वे करेगा, इससे हमेशा नेगेटिव मीनिंग निकलेगा। लेकिन अगर टू और उसके बाद कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब और उसके बाद not to दिया हो, not to, तो इससे जो मीनिंग होगा वो पॉजिटिव निकलेगा, मतलब ये पॉजिटिव मीनिंग कन्वे करेगा। ओके, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है, तो इस चीज़ को आपको समझना है सबसे पहले, क्योंकि तभी आप ट्रांसफॉर्म कर पाएंगे किसी सेंटेंस को जब आप उसको मीनिंग को क्लियर करेंगे, मीनिंग आपके दिमाग में क्लियर होगा। तो चलिए अब कुछ सेंटेंस लेते हैं और उन sentences में हम समझते हैं कि किस प्रकार से इनको हम ट्रांसफॉर्म करेंगे। तो सबसे पहले तो एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है और ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है जो आपको अच्छी तरह से समझना है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है देखिए, if the adverb to, अगर कोई सेंटेंस है हमारे पास, उस सेंटेंस में हमें ये चीज़ दिखाई दे तो हमें देखो किस तरह से फॉलो करनी है। If the adverb to is followed by an infinitive, मान लीजिए कोई सेंटेंस है, ओके, और कोई टू एडवर्ब दे रखी है और is followed by an infinitive, और ये किसी इसके बाद अगर मान लीजिए कोई इन्फिनेटिव आता है तो the sentence will change into two clauses. तो हम ऐसे सेंटेंस को दो क्लॉजेज में जो है बांटेंगे या उसको डिवाइड करेंगे। मतलब जो नया सेंटेंस बनेगा हमारा उसमें हम दो क्लोज बनाएंगे। If the sentence containing to is affirmative, सबसे पहले तो हमने क्या देखा कि if the adverb to is followed by an infinitive. Infinitive का मतलब है कोई वर्ब, और वर्ब से पहले क्या मिलेगा, टू। जैसे मैं लिख दूँ टू वर्क, ओके, तो टू के बाद कोई एडजेक्टिव या एडवर्ब हो और उसके बाद ये टू प्लस वर्ब की फर्स्ट फॉर्म हो, ओके, इसी को हम इन्फिनेटिव कहते हैं। तो अगर टू के बाद कोई इन्फिनेटिव हो तो the sentence will change into two clauses. तो उस सेंटेंस को जब हम ट्रांसफॉर्म करेंगे तो उसकी हम दो क्लोज बनाएंगे। क्लोज का मतलब क्या होता है? क्लोज का मतलब मैं काफ़ी वीडियो से आपको समझाता रहा हूँ। क्लोज का मतलब होता है एक सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन, एक ऐसा शब्दों का समूह जिसमें एक सब्जेक्ट और वर्ब हो, लेकिन वो किसी बड़े सेंटेंस का पार्ट हो, वो अकेला ही ना हो। अगर अकेला ही है तो फिर वो क्लोज नहीं कहेंगे, हम उसको सेंटेंस कहेंगे। जैसे I saw a snake, I saw a snake. अब ये सेंटेंस है क्योंकि इसमें सिर्फ एक ही सब्जेक्ट है, एक ही वर्ब है, ओके, ये सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है, लेकिन ये एक सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन है तो हम इसको सेंटेंस कहेंगे। लेकिन मैं इसके बाद अगर एक और जोड़ दूँ, when I was going to school, अगर मैं ये और जोड़ दूँ तो अब मैंने एक सब्जेक्ट और एक वर्ब कॉम्बिनेशन और जोड़ दिया है। अब देखिए एक सब्जेक्ट और एक ये वर्ब वाज गोइंग, ये एक सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन और जुड़ गया है और ये यहाँ से लेके यहाँ तक का एक पूरा सेंटेंस है। अब एक सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन और जुड़ने से दो सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन हो गए और ये दोनों सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन जो है रेस्पेक्टिवली इस बड़े सेंटेंस का पार्ट्स हैं। अब ये पार्ट्स बन गए ना, तो एक क्लोज ये हो गई, अब ये क्लोज हो गई और एक क्लोज ये हो गई। तो क्लोज जो है एक सब्जेक्ट वर्ब कॉम्बिनेशन होता है जो एक बड़े सेंटेंस का पार्ट होता है। तो हम अगर ये जो टू एडवर्ब है इसके बाद अगर हमें हमारे पास कोई इन्फिनेटिव है तो हम उस सेंटेंस को दो क्लोज में डिवाइड करेंगे। If the sentence containing to is affirmative, और ये भी देखना है कि अगर वो सेंटेंस जिसमें टू है अगर वो अफर्मेटिव है तो the subordinate clause of the transform sentence will be negative. तो जो सबॉर्डिनेट क्लोज बनेगी उसमें, उस सेंटेंस पे जो सबॉर्डिनेट क्लोज होगी वो नेगेटिव होगी। ओके, तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो इसको आप ध्यान में रखते हुए चलिए कुछ सेंटेंसेस लेते हैं और हम उनको ट्रांसफॉर्म करते हैं, किस प्रकार से हम उसको ट्रांसफॉर्म करेंगे। तो ये कुछ sentences हैं, तो चलिए वन बाई वन इनको हम ट्रांसफॉर्म करते हैं। देखिए, he is too weak to walk. अब इसमें ये टू है, ये टू है, यहाँ पे ये इन्फिनेटिव हो गया। ओके, ये तो एडवर्ब हो गई, ये इन्फिनेटिव हो गया। ओके, तो टू के बाद इन्फिनेटिव है, उसके बाद में ये यहाँ पे एडजेक्टिव हो गया। तो हमें इसको दो क्लोज में डिवाइड करना है सबसे पहले तो, ओके, दो क्लोज में डिवाइड करना है। दूसरा, हमें जो सबऑर्डिनेट क्लोज बनेगी वो कैसी होगी, वो नेगेटिव होगी, क्योंकि जो टू, ये जो सेंटेंस है हमारा जिसमें 2 + 2 यूज़ किया गया है, ये हमारा जो है अफर्मेटिव सेंटेंस है। ओके, अगर 2 और 2, अगर ऐसा कोई सेंटेंस हमारा अफर्मेटिव है तो जो सबऑर्डिनेट क्लोज होगी वो कैसी होगी, वो नेगेटिव होगी। सबऑर्डिनेट क्लोज नेगेटिव, ये हमने अभी अभी थोड़ी देर पहले ही देखा है। तो सबसे पहले तो हम इसको दो क्लोज में बांटना है, दूसरा सबऑर्डिनेट क्लोज को नेगेटिव करना है। तो हम कैसे करेंगे देखिए, सबसे पहले तो हम प्रिंसिपल क्लोज बनाएंगे। प्रिंसिपल क्लोज बनाने के लिए क्या करेंगे, ये सब्जेक्ट लेंगे ही, उसके बाद ये वर्ब लेंगे इज, ठीक है। उसके बाद हम सो लगाएंगे, सो टू को किस में कन्वर्ट कर देंगे, सो में। उसके बाद ये एडजेक्टिव लगाएंगे वीक, उसके बाद दैट लगाएंगे। ओके, that के बाद में अब हमारा ये तो प्रिंसिपल क्लोज बन गई, अब हम ये सबऑर्डिनेट क्लोज बना रहे हैं। ओके, अब हमें ये तो कंजक्शन हो गया। इसके बाद अब हमें क्या चाहिए, एक सब्जेक्ट चाहिए, क्योंकि क्लोज में क्या होता है, सब्जेक्ट वर्ब होना चाहिए, तो सब्जेक्ट होगी और एक हमारे इसके बाद सब्जेक्ट के बाद हम वर्ब लगाएंगे। तो सब्जेक्ट क्या लेंगे, सब्जेक्ट हम अपनी जो मेन क्लोज है इसी का ही सब्जेक्ट ले लेंगे ही। ओके, फिर हम कैनॉट लगाएंगे, कैनॉट लगाना है आपको। उसके बाद वर्ब लगाएंगे, कैनॉट के बाद वर्ब लगाएंगे। तो वर्ब क्या होगा, वर्ब ये जो इन्फिनिटी वाली वर्ब है ना, ये इसी को हम वर्ब लगा देंगे यहाँ पे, तो ये हो जाएगा वॉक। ओके, और ये टू और टू को हटा देंगे। I hope आप इसको समझ गए होंगे। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं। Sohan is too poor to buy a car. अब देखिए यहाँ पे क्या है, ये टू हो गया, ये एडजेक्टिव हो गया और ये टू इन्फिनिटिव हो गया, और अफर्मेटिव सेंटेंस है तो इसको भी हमने दो क्लोजेस में बांटना है और सबऑर्डिनेट क्लोज नेगेटिव करनी है। सबऑर्डिनेट क्लोज कैसी होगी, वो नेगेटिव होगी। तो देखिए कैसे करना है, ये सब्जेक्ट लेंगे सोहन, यही वर्ब लेंगे इज, उसके बाद क्या गया था हमने, सो लगाया था, तो हमने सो लगाएंगे। सो के बाद हम ये एडजेक्टिव लगाया था तो हम ये एडजेक्टिव लगा देंगे पुअर। उसके बाद ये तो हमारी प्रिंसिपल क्लोज बन गई। अब हमें दैट लगाना है और दैट लगा के अपनी इस क्लोज को पूरा करना है, सबऑर्डिनेट क्लोज को। तो अब क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट, सब्जेक्ट हम यही ले लेंगे सोहन।
अब सोहन नहीं लेंगे क्योंकि सोहन तो यूज़ कर चुके हैं। तो English grammar में हमें एक चीज़ जो इम्पोर्टेंट है और जो हमें पता होनी चाहिए वो क्या है कि जब एक बार हम प्रॉपर नाउन यूज़ कर लेते हैं और अगर हमें उसी कॉन्टेक्स्ट में अगर दोबारा से वो प्रॉपर नाउन यूज़ करना पड़े तो हम वो प्रॉपर नाउन यूज़ नहीं करते हैं, बल्कि उसकी जगह क्या यूज़ करते हैं, प्रोनाउन यूज़ करते हैं। ओके, तो प्रोनाउन यूज़ करेंगे हम यहाँ पे, ये सोहन यूज़ नहीं करेंगे। तो हम क्या यूज़ करेंगे यहाँ पे, ये सोहन की जगह क्या यूज़ करेंगे, ही। ओके, तो ही, उसके बाद हमने यहाँ क्या लगाया था, कैनॉट, तो यहाँ हम लगाएंगे कैनॉट। उसके बाद वर्ब लगाएंगे, तो वर्ब कौन सी, अपनी जो इन्फिनिटी वाली वर्ब है ना, ये जो टू के बाद वर्ब है ये वर्ब लगाएंगे। तो बाई, उसके बाद एक कार है तो एक कार, तो ये सेंटेंस बन गया अब हमारा नया। ओके, दूसरा ये सिंपल सेंटेंस था। अब ध्यान दीजिए ये सारे सिंपल sentences हैं ये, लेकिन जो हम नए सेंटेंस बना रहे हैं सारे कैसे का सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है। <clears throat> उसके बाद ये देखिए, I was too ill to go to the office yesterday. तो इसमें भी देखिए टू है, ये टू गो इन्फिनेटिव है, तो ये टू एडवर्ब है, इसके बाद ये इन्फिनेटिव है और ये यहाँ पे एडजेक्टिव है। ओके, और ये अफर्मेटिव सेंटेंस है। तो इसको हमें दो क्लोजेस में डिवाइड करना है और सबऑर्डिनेट क्लोज नेगेटिव होगी क्योंकि हमारा जो सेंटेंस है वो कैसा है, अफर्मेटिव है। तो आई, उसके बाद वर्ब जैसे हमने यहाँ इज लगाई थी तो ऐसे ही ये वर्ब लगा देंगे वाज, उसके बाद सो लगाएंगे क्योंकि टू को हम सो में कन्वर्ट कर देंगे, ठीक है, सो। उसके बाद एडजेक्टिव लगाएंगे इल, उसके बाद दैट। ये तो हमारी प्रिंसिपल क्लोज बन गई। अब हम सबऑर्डिनेट क्लोज शुरू कर रहे हैं अपनी। तो दैट के बाद सब्जेक्ट लगाएंगे। सब्जेक्ट कौन सा लेंगे, ये जो हमारी जो सेंटेंस का जो मेन सब्जेक्ट है वही ले लेंगे, आई। आप थोड़ा सा ध्यान देना है, यहाँ पर हम कैनॉट इसलिए लगा रहे थे क्योंकि यहाँ पर हमारे पास प्रेजेंट टेंस था। ये देखिए प्रेजेंट टेंस है ना, तो इसलिए हम यहाँ पे कैनॉट लगा रहे थे। यहाँ पे भी प्रेजेंट टेंस था तो हम यहाँ पे कैनॉट लगा रहे थे, लेकिन यहाँ पे हमारे पास पास्ट टेंस है तो हमें लगाना है could not. Okay, could not. उसके बाद हम लगाएंगे वर्ब, वर्ब अपनी टू इन्फिनिटी वाली वर्ब ये, तो I could not go. उसके बाद जो बाकी सेंटेंस बच गया वो लिख देंगे टू the office yesterday.
ओके, ये हो गया। इसी प्रकार से ये सेंटेंस है this news is too good to be true, तो ये यहाँ पे टू हो गया एडवर्ब, ये यहाँ पे हमारे इन्फिनेटिव हो गया, ये यहाँ पे एडजेक्टिव हो गया। तो इस तरह इसको भी कन्वर्ट कर देंगे। कैसे करेंगे देखिए, this news, उसके बाद इज लगाया, इसके बाद एडजेक्टिव लगाया गुड, सॉरी ये इसके बाद पहले हम टू को सो बदलेंगे, सो, उसके बाद एडजेक्टिव गुड, उसके बाद that, that के बाद हम सब्जेक्ट लगाएंगे अपनी नई क्लोज का। तो सब्जेक्ट कौन सा लेंगे, हमारी जो मेन जो सेंटेंस है हमारा इसी का सब्जेक्ट, तो this news लेंगे, लेकिन this news तो हम यूज़ कर चुके हैं, तो इसकी जगह हम प्रोनाउन यूज़ करेंगे it. Okay, और प्रेजेंट टेंस है तो कैनॉट, उसके बाद मेन वर्ब में इस कैनॉट के बाद वर्ब लगाएंगे, तो वर्ब अपनी ये इन्फिनेटिव वाली वर्ब है, ये लगाएंगे बी। जब आप इन्फिनेटिव वाली वर्ब लगाएं तो टू को हटा देना है, ध्यान रखना। जैसे यहाँ पे हमने गो लगाया, यहाँ पे हमने बाई लगाया, तो हमने टू हटा दिया इसके साथ। ओके, और उसके बाद बी के बाद क्या बच गया, ट्रू। तो इस तरह से हमें ये सेंटेंस जो है चेंज करना है। I hope आप अच्छी तरह से समझ गए होंगे इन चीज़ों को। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम एक बहुत ही इम्पोर्टेंट पॉइंट है जिसको हम बड़े ध्यान से देखेंगे, और इसको आपको बड़े ध्यान से देखना है, नहीं तो आपका सेंटेंस गलत हो सकता है। ओके, चलिए वो इम्पोर्टेंट पॉइंट क्या है वो अब हम देखते हैं इन सेंटेंसेस के द्वारा। तो देखिए यहाँ पे सोहन है, सोहन सब्जेक्ट है। ओके, यहाँ पे is verb, यहाँ पे टू ये एडवर्ब है, उसके बाद यहाँ पे देखिए एडजेक्टिव है, यहाँ पे इन्फिनेटिव है, यहाँ पे इन्फिनेटिव का ऑब्जेक्ट है। ओके, इस सेंटेंस में देखिए the tree subject है, यहाँ पे ये वर्ब है, यहाँ पर ये टू जो है एडवर्ब है, यहाँ पर ये एडजेक्टिव है, लेकिन यहाँ पे देखिए ये इन्फिनेटिव और ये एडजेक्टिव, इसके बीच में एक कुछ दो शब्द आपको और दिखाई दे रहे हैं ऐसे। ओके, ये दोनों में डिफरेंस है। तो अब इनको जब आप चेंज करेंगे तो थोड़ा ध्यान से देखिए, मैं आपको बड़े इजी तरीके से समझाता हूँ, तो आपको थोड़ा ध्यान देना है। बिल्कुल इजी है, बिल्कुल कोई प्रॉब्लम नहीं आएगी। देखिए तो सबसे पहले इसको जब चेंज करेंगे तो इसको तो अभी हमने थोड़ी देर पहले सीखा ही है, सोहन Is, to को चेंज कर देंगे सो में, पुअर, ये पुअर लगा देंगे, उसके बाद दैट लगाएंगे, दैट के बाद अब हमारा सब्जेक्ट होगा, सब्जेक्ट कौन सा लेंगे अब हम, ये हमारा जो मेन सेंटेंस का सब्जेक्ट है वही सब्जेक्ट ले लेंगे, तो इसकी जगह हम लिखेंगे ही, उसके बाद कैनॉट लगाएंगे क्योंकि सेंटेंस हमारा प्रेजेंट में है, नहीं तो could not लगाते। कैनॉट के बाद हमारी जो इन्फिनिटिव वाली जो वर्ब है ना ये, इसको रखेंगे बाई और एक कार। ओके, लेकिन इस सेंटेंस में देखिए the tree के बाद हम इज लगाएंगे, इसके बाद में टू को सो में कन्वर्ट करेंगे, सो के बाद ये एडजेक्टिव लगाएंगे हाई, उसके बाद दैट लगाएंगे। अब देखिए थोड़ा सा अब ध्यान से देखना है आपको। अब हमें दैट के बाद जो सब्जेक्ट लगाएंगे वो सब्जेक्ट, अभी तो हमने यहाँ पे एडजेक्टिव के बाद सीधी इन्फिनेटिव था, लेकिन यहाँ एडजेक्टिव के बाद अब इसमें इन्फिनेटिव के बीच में ये वर्ड्स आपको दिखाई दे रहे हैं ये, तो आपको जो सबऑर्डिनेट क्लोज है, जो हम दैट के बाद जो क्लोज लिखेंगे उसका सब्जेक्ट आपको इसमें से बनाना है, इसको नहीं बनाना है। ठीक है, अभी तक तो हम इसको बना रहे थे सोहन को, सोहन के लिए हमने यहाँ पे ही रखा था, लेकिन अब हम जो अपना सब्जेक्ट है वो ट्री को नहीं बनाएंगे बल्कि इसमें से बनाएंगे। और इसमें से क्या बनाएंगे, ये जो फोर के बाद आपको प्रोनाउन दिखाई दे रहा है ना मी, इसको हम सब्जेक्टिव फॉर्म में रखेंगे। तो मी को सब्जेक्टिव फॉर्म क्या होती है, मी की आपने पढ़ा होगा आई, माई, मी, तो मी की सब्जेक्टिव फॉर्म क्या होती है, आई। तो यहाँ पे हम आई लगाएंगे, आई। ओके, अब हम रखेंगे कैनॉट क्लाइंब, क्योंकि वर्ब रखेंगे अब, तो वर्ब हमारे पास कौन सी है, इन्फिनिटिव वाली, क्लाइंब, तो हम क्लाइंब रख देंगे। तो आपको सिर्फ ये पॉइंट ध्यान रखना है इसमें, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट था, I hope आप समझ गए होंगे इसको भी। चलिए आगे बढ़ते हैं। नेक्स्ट जो सेंटेंस है उनके लिए अब हमें जो इंपॉर्टेंट पॉइंट देखना है वो ये है। इंपॉर्टेंट पॉइंट क्या है देखिए, if the adverb to is followed by an infinitive, अगर टू एडवर्ब के बाद हमें कोई इन्फिनेटिव मिलता है तो the sentence will change into two clauses. तो हमें जो सेंटेंस है हमारा उसको हमने दो क्लोज में ही चेंज करना है, मतलब दो ही क्लोज बनानी है। ठीक है, अभी हमने जो सीखा था सेम वैसे ही। लेकिन if the sentence containing to is negative, अभी तक तो हमारा जो सेंटेंस था वो कैसा था, अफर्मेटिव था। जो सेंटेंस था हमारा वो कैसा था, अफर्मेटिव था, जिसमें टू और टू हमें यूज कर रहे थे वो सेंटेंस कैसा था, अफर्मेटिव था अब तक तो। लेकिन अभी क्या होगा कि वो सेंटेंस नेगेटिव होगा। तो नेगेटिव होगा तो क्या करना है, the subordinate clause of the transform sentence, transform किए गए सेंटेंस की जो सबऑर्डिनेट क्लोज होगी वो will be in the affirmative form, वो अफर्मेटिव फॉर्म में होगी।
ओके, और अफर्मेटिव, जैसे अभी तक तो हम नेगेटिव फॉर्म यूज़ कर रहे थे, नेगेटिव जैसा कि हम कैनॉट लगा रहे थे अपनी सबऑर्डिनेट क्लोज में, कैनॉट लगा के फिर वर्ब लगा रहे थे, ठीक है। तो अभी तक तो हम नेगेटिव बना रहे थे, लेकिन अगर हमारे पास ये सेंटेंस अगर नेगेटिव है तो हम जो अपनी सबऑर्डिनेट क्लोज है उसमें हम कैनॉट ये यूज़ नहीं करेंगे, बल्कि उसको हम अफर्मेटिव फॉर्म में रखेंगे, ठीक है। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स के द्वारा देखते हैं, एग्जांपल्स के द्वारा थोड़ी और अच्छी तरह से समझ में आएगा। तो चलिए कुछ एग्जांपल्स लेते हैं। एग्जांपल्स आपके सामने हैं, तो देखिए, he is too intelligent not to understand it. अब हमारे पास ये टू एडवर्ब है और ये हमारे पास टू इन्फिनेटिव है, ओके। लेकिन अभी हमारे पास ये नेगेटिव है क्योंकि इससे पहले नोट लगा हुआ है, अभी तक नोट नहीं होता था। इस चीज़ को आप अच्छी तरह समझने के लिए वीडियो को एक बार पीछे करके देख सकते हैं कि उन सेंटेंसेस में टू से पहले नोट नहीं होता था, लेकिन अभी नोट है तो ये नेगेटिव है। और इस सेंटेंस में देखिए, he is too clever not to see through your tricks, तो यहाँ पे टू एडवर्ब हो गई और यहाँ पे ये इन्फिनेटिव हो गया और ये नोट हो गया, तो ये भी नेगेटिव है और ये एडजेक्टिव है बीच में, यहाँ पर ये एडजेक्टिव था। यहाँ पे देखिए the trick was too funny, तो ये टू एडवर्ब हो गई, ये हमारा इन्फिनेटिव हो गया, ये एडजेक्टिव हो गया और ये यहाँ पे नोट है, तो ये नेगेटिव है, ओके। तो जैसा कि मैंने आपको वीडियो के स्टार्टिंग में ही बता दिया था, देखिए कहाँ बताया था हमने, मैंने आपको शायद वीडियो के स्टार्टिंग में आपको बता दिया था कि जब ये जो हमारा इन्फिनेटिव से पहले, ये जो इन्फिनेटिव से पहले अगर नोट लगा हुआ हो तो ऐसा सेंटेंस क्या मीनिंग कन्वे करेगा, पॉजिटिव मीनिंग कन्वे करेगा, ओके। ये हमारा पॉजिटिव मीनिंग कन्वे करेगा। तो जैसे कब बताया था मैंने, ये मैं आपको एक बार स्लाइड में लेके चलता हूँ। ये यहाँ पे बताया था मैंने, ठीक है। यहाँ पे हमने ये चीज़ क्लियर की थी कि अगर टू के बाद अकेला अगर टू आए, ठीक है, ये इन्फिनेटिव आए तो नेगेटिव मीनिंग कन्वे करेगा, लेकिन अगर टू के बाद में नोट टू, ये देखिए इन्फिनेटिव है और इससे पहले ये नोट है, तो ये पॉजिटिव मीनिंग कन्वे करेगा। तो इसी तरह से इन सेंटेंसेस में भी देखिए, यहाँ पर ये टू इन्फिनेटिव है और ये नोट है, ये टू इन्फिनेटिव है, ये नोट है, ये टू इन्फिनेटिव है, ये नोट है। तो ये सारे के सारे कैसे मीनिंग कन्वे कर रहे हैं, ये सारे के सारे पॉजिटिव मीनिंग कन्वे कर रहे हैं। इन सभी में पॉजिटिव मीनिंग है। अगर ये नोट नहीं होता यहाँ पे, ओके, अगर ये नोट नहीं होता तो फिर इनका मीनिंग कैसा हो जाता, फिर इनका मीनिंग नेगेटिव होता, फिर ये नेगेटिव मीनिंग को कन्वे करते। तो चलिए अब इनको ट्रांसफॉर्म करते हैं। तो कैसे इनको ट्रांसफॉर्म करेंगे, तो चलिए तो फर्स्ट सेंटेंस लेते हैं सबसे पहले। फर्स्ट सेंटेंस है he is too intelligent not to understand it. तो इसको जब कन्वर्ट करेंगे तो देखिए ही लिखेंगे, उसके बाद ये लिखेंगे इज, उसके बाद इस टू को हम सो में ही कन्वर्ट करेंगे, इसकी जगह हम सो ही लिखेंगे। ओके, उसके बाद हम ये एडजेक्टिव लिखेंगे इंटेलिजेंट, इंटेलिजेंट। उसके बाद हम दैट लगाएंगे, दैट। तो हमारी ये तो प्रिंसिपल क्लोज हो गई। अभी हम दैट से अपनी सबऑर्डिनेट क्लोज शुरू कर रहे हैं। जैसा कि हमने शुरू में देख लिया था कि एज ए सेंटेंस इसको हम दो क्लोजेज में बांटते हैं, मतलब जो नया सेंटेंस बनाएंगे अपना उसमें दो क्लोज होंगी, तो एक क्लोज तो ये हो गई, दूसरी क्लोज हम दैट से शुरू करते हैं। तो दैट के बाद हम क्या लिखेंगे, सब्जेक्ट, उसके बाद वर्ब। तो सब्जेक्ट क्या लगाएंगे, सब्जेक्ट अगर इस इन्फिनेटिव और इस एडजेक्टिव के बीच में अगर फोर प्लस कोई और वर्ड होता यहाँ पे तो हम उसको सब्जेक्ट बनाते, लेकिन अभी ये है नहीं है ऐसा, तो हम अपना यही सब्जेक्ट लिखेंगे। दैट के बाद जो क्लोज होगी उसका सब्जेक्ट, हमारा जो मेन सेंटेंस है उसका सब्जेक्ट ही बनाएंगे, तो ही लिखेंगे ही। अब देखिए, अब क्योंकि नेगेटिव था तो हमें अपनी सबऑर्डिनेट क्लोज को पॉजिटिव रखना है, ठीक है, पॉजिटिव। और पॉजिटिव के लिए हम क्या यूज़ करेंगे, will use करेंगे। अब कैनॉट यूज़ नहीं करेंगे, will use करेंगे। तो he will, उसके बाद इसको हटा देना, इसको हटा देना, अपनी वर्ब यूज़ करना अंडरस्टैंड, अंडरस्टैंड it. Okay, अब दो क्लोज बन गई, ये हमारी प्रिंसिपल क्लोज है और ये हमारी सबऑर्डिनेट क्लोज है। चलिए नेक्स्ट सेंटेंस लेते हैं। तो ही लिखा हमने, ही के बाद में इज लिखा, इसके बाद में टू को बदला सो में, उसके बाद क्लेवर, उसके बाद that, that के बाद अब हमारा जो सबऑर्डिनेट क्लोज है वो शुरू करेंगे। तो इसके लिए हम ये सब्जेक्ट रखेंगे अपना ही, उसके बाद विल, क्योंकि ये नेगेटिव है हमारे पास तो विल, ठीक है। अगर ये नोट नहीं होता तो कैन not लिखते, लेकिन अभी नोट है तो विल, इसको हटा दो, इसको हटा दो, विल के बाद सीधी वर्ब आ जाएगी सी, उसके बाद थ्रू, उसके बाद your tricks. चलिए इसी प्रकार से नेक्स्ट है the trick, उसके बाद वॉज, उसके बाद ये टू को हो जाएगा सो, उसके बाद ये एडजेक्टिव, उसके बाद दैट। अब देखिए, अब भी एक इम्पोर्टेंट पॉइंट है जो आपको ध्यान देना है। ये दैट है यहाँ पे, दैट के बाद अब अपनी सबऑर्डिनेट क्लोज आगे बढ़ाएंगे। तो सबऑर्डिनेट क्लोज के लिए हम अब दैट के बाद क्या यूज़ करेंगे, सब्जेक्ट। सब्जेक्ट हम अपना the trick ही लेंगे, लेकिन the trick की जगह हम it use करेंगे क्योंकि हम प्रोनाउन यूज़ करेंगे। अब the trick हम यूज़ कर चुके हैं पहले, तो इसकी जगह प्रोनाउन यूज़ करेंगे इट। अब देखिए इट के बाद क्या यूज़ करेंगे, हमारे जो ऊपर के दो सेंटेंस थे वो कैसे थे, प्रेजेंट टेंस में थे। तो यहाँ पे देखिए इज था, इज था, तो हमने will use किया यहाँ पे। लेकिन अभी हमारे पास ये पास्ट में है, तो पास्ट में है तो क्या करना है आपको, ये जो इसको हटा देना, इसको हटा देना, और फिर आपको ये जो ये वर्ब है इसको पास्ट टेंस में रख देना है। तो ये हो जाएगा एक्साइटेड, ओके। उसके बाद जो बच गया वो लिख देंगे the laughter of the audience, okay. तो इस तरह से हमें इनको ट्रांसफॉर्म करना है। अब हमारे ये सिंपल सेंटेंसेस थे सारे, ये आपको वाइट कलर में दिखाई दे रहे हैं, सिंपल सेंटेंस थे। और जो अभी चेंज किए हैं ये कैसे सेंटेंस है, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, क्योंकि इनमें दो दो क्लोजेज हैं, ठीक है। इनमें जो क्लोज हैं वो दो दो क्लोजेज हैं। एक ये क्लोज हो गई, अब देखिए एक ये क्लोज हो गई, दूसरी ये क्लोज हो गई। इसी प्रकार से ये क्लोज है इसमें, दूसरी क्लोज ये है। तो इस तरह से दो दो क्लोजेज हैं, तो ये कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बन गए। तो किस प्रकार से हम टू, ये जो टू और टू साथ आ जाए तो किस प्रकार से हम इसको कन्वर्ट करते हैं, ट्रांसफॉर्म करते हैं, कॉम्प्लेक्स सेंटेंस बनाते हैं, आप ये भी सीख रहे हैं और बड़े ईजी तरीके से सीख रहे हैं कि किस प्रकार इनको हम चेंज करते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं और आगे के लिए कुछ सेंटेंसेस जिनमें टू हम यूज़ कर रहे हैं उसके लिए इम्पोर्टेंट एक नोट है जो आपको माइंड में होना चाहिए। तो वो नोट क्या है और वो क्या बात, ऐसी क्या चीज़ है जो हमें ध्यान में रखनी चाहिए, काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। तो वो ये देखिए, if the adverb to is not followed by an infinitive, अगर ये एडवर्ब टू के बाद हमें कोई इन्फिनेटिव नहीं मिलता है तो हम क्या करेंगे, we use the phrase. तो हम ये फ्रेजेस यूज़ करेंगे, फ्रेजेस भी हैं और वर्ड्स भी हैं। तो ये तो वास्तव में एक वर्ड है, ये फ्रेजेस हैं, तो ये फ्रेजेस और वर्ड्स यूज़ करेंगे। ओवर हो गया, beyond the proper limit, more than enough, ठीक है, ये फ्रेजेस यूज़ करेंगे, फ्रेजेस और वर्ड्स यूज़ करेंगे और जो टू है उसको हम रिमूव कर देंगे। चलिए कुछ सेंटेंसेस लेते हैं, कुछ एग्जांपल्स लेते हैं, उनमें और अच्छी तरह से आपकी समझ में आएगा। तो देखिए जो फर्स्ट सेंटेंस है ये है she is too eager for praise, दूसरा सेंटेंस है the tea was too hot, और तीसरा सेंटेंस है her words were too soft.
तो इनको कैसे चेंज करेंगे, देखिए she is too eager for praise, तो इसको इसमें देखिए टू के बाद कोई भी इन्फिनेटिव नहीं है, ठीक है, यहाँ पे कोई इन्फिनेटिव नहीं है, यहाँ पे टू है, टू के बाद कोई इन्फिनेटिव नहीं है आगे। यहाँ पर देखिए टू के बाद कोई इन्फिनेटिव नहीं है, यहाँ पे भी टू के बाद कोई इन्फिनेटिव नहीं है। ओके, टू के बाद ये एडजेक्टिव तो है, ये एडजेक्टिव आप दिखाई दे रहा होगा आपको, लेकिन कोई इन्फिनेटिव नहीं है। तो ऐसे में हम क्या करेंगे, देखिए सी is, ये टू है तो इसको हम कर देंगे ओवर ईगर फॉर प्रेज, ठीक है। जैसे मैंने अभी आपको बताया था क्या यूज़ करेंगे, ये कुछ फ्रेजेस हैं, ओवर हो गया, बियॉन्ड the proper limit हो गया, मोर देन इनफ, ये फ्रेजेस, ऐसे कुछ वर्ड्स हम यूज़ करेंगे। तो जैसे हमने यहाँ पे ओवर यूज़ कर दिया, ठीक है, टू को किस में बदल दिया, ओवर में, और टू को हमने रिमूव कर दिया यहाँ से। यहाँ पे इस सेंटेंस को जो है ट्रांसफॉर्म करने के लिए हम ज़रूरी नहीं है कि ओवर ही यूज़ करें, हम यहाँ पे इसको और दूसरी फ्रेजेस से भी चेंज कर सकते हैं। जैसे क्या बताया था मैंने, सी is over बताया था एक, तो एक बताया था more than proper limit, sorry more than enough, ठीक है, और एक बताया था beyond the proper limit, beyond the proper limit. हम इनमें से कोई भी रख सकते हैं। जैसे इसी को ही मैंने ओवर से इस तरह से इसको चेंज किया। अभी मैं देखिए she is eager beyond the proper limit, ये भी लिख सकता हूँ, बियॉन्ड the proper limit, ठीक है। और फॉर प्रेज यहाँ पे ही लिख सकते थे हम, she is eager for praise beyond the proper limit. तो इस तरह से हम कोई भी यहाँ पे फ्रेज या वर्ड्स यूज़ कर सकते हैं। जैसे the tea was too hot, तो यहाँ पे इसको भी हम जब कन्वर्ट करेंगे तो हम देखिए कैसे लिख सकते हैं, the tea was hot more than enough, more than enough, okay. इसी प्रकार से देखिए her words were too soft, तो ये हो जाएगा हर वर्ड्स, इसमें टू के बाद कोई इन्फिनेटिव नहीं है, तो her words were soft beyond the proper limit, beyond the proper limit. Okay, इस तरह से। अभी देखिए हमने यहाँ पे फ्रेजेस यूज़ किए हैं, ये जो फ्रेजेस हैं हमने ये यूज़ किए हैं देखिए, और इस टू को रिमूव कर दिया है, इस टू को हमने रिमूव कर दिया था, और यहाँ पे इसको भी चेंज किया था तो यहाँ पे भी टू को रिमूव कर दिया था। ओके, तो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो था ये। तो कैसा लगा वीडियो? अगर वीडियो अच्छा लगा हो प्लीज़ इसको लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। Thanks for watching this video. Happy learning, bye bye.